Investment in securities market are subjected to market risk. Please read all the related document carefully before investing.
दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल trendwalatech के एक नए वीडियो के अंदर। आज के वीडियो का भी थंबनेल टाइटल आपने देखा होगा। वीडियो के अंदर मैं बात करने वाला हूँ stop loss order zerodha के अंदर कैसे लगाते हैं। तो इस वीडियो में न सिर्फ मैं आपको बताऊंगा बल्कि यहाँ पे लाइव करके भी दिखाऊंगा ताकि आपके सारे डाउट एक साथ क्लियर हो जाएं। तो इस वीडियो को आपको इत्मीनान से लास्ट तक पूरा देखना है और अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा। तो चलिए टाइम वेस्ट किए बिना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझ लेते हैं ये stop loss order होता क्या है। इसके बाद मैं आपको बताऊंगा दो तरीके स्टॉप लॉस लगाने के। एक तो तब जब आपने बाई कर लिया है किसी स्टॉक को, उसके बाद स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं वो देखेंगे। दूसरे में हम बाई करते टाइम ही जब बाई करते हैं तब स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं वो देखेंगे, ठीक है। तो दोनों तरीके मैं बताऊंगा। सबसे पहले समझ लेते हैं ये stop loss order होता क्या है, ठीक है। अब देखिए, कोई स्टॉक आपने क्या किया, सौ रुपये में ख़रीदा, अगर इनकेस वो ऊपर जाता है तब तो कोई दिक्कत नहीं है, जब आपको एग्जिट करना है एग्जिट कर लेंगे। लेकिन अगर स्टॉक नीचे भागने लगे, बानवे, छियानवे, तिरानवे, सौ के नीचे आने लगे, तो आपको क्या करना है, स्टॉप लॉस की ज़रूरत पड़ती है। स्टॉप लॉस की ज़रूरत इसलिए पड़ती है कि हमारा जो लॉस है वो ज़्यादा ना हो, एक लिमिट में ही हमारा लॉस हो। तो स्टॉप लॉस इसीलिए हम लगाते हैं ताकि अपने आप को हम सुरक्षित कर सकें। तो इसके लिए देखिए दो तरीके हैं, एक तो आपने बाई कर लिया है तो स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, एक बाई करते टाइम ही स्टॉप लॉस लगा सकते हैं, ठीक है। तो एक पहला समझ लेते हैं कि बाई करते टाइम ही स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं। तो एक एग्जांपल के लिए यहाँ पे एक स्टॉक हम सर्च करते हैं। ये एक सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूँ मैं, कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। जैसे आई एफ एस सी है, स्टॉक है हमारा I F S C stock. तो यहाँ पे मैंने सर्च कर दिया आई एफ एस सी। तो यहाँ पे देखिए ये स्टॉक हमारा, माफ़ करिएगा आई आर एफ सी था, मैं भूल गया था, इंडियन रेलवे फिन कॉरपोरेशन है। तो यहाँ पे देखिए आई आर एफ सी मैंने यहाँ पे सर्च किया तो ऊपर एन एस सी का स्टॉक आ गया, नीचे बी एस सी का स्टॉक भी हम देख रहे हैं। मैं एन एस सी वाले पे क्लिक करता हूँ। पहले मैं आपको दिखाता हूँ बाई करते टाइम ही stop loss order कैसे लगाते हैं। एक साथ stop loss order लग जाएगा। तो यहाँ बाई पे क्लिक करेंगे हम। अब देखिए स्टॉक का प्राइस जो है वो लगभग चौहत्तर रुपये पचहत्तर रुपये चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्वांटिटी में मैंने एक डाल दिया क्योंकि मेरे को बस आपको बताना है यहाँ पे कैसे stop loss order लगाते हैं बाई करते टाइम। इसके बाद मैं बाई कर चुके हैं अगर आप लोग तो उसमें भी बताऊंगा स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं। तो यहाँ पे प्राइस के अंदर देखिए जैसे चौहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे चल रहा है, तो चौहत्तर रुपये साठ पैंसठ पैसे मैं यहाँ पे डालता हूँ, साठ पैसे डाल देता हूँ यहाँ पे। जब चौहत्तर रुपये साठ पैसे आएगा तो मेरा बाई हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे प्रोडक्ट टाइप में लिखा गया है इंट्राडे और लॉन्ग टर्म। अगर आप इंट्राडे के लिए ट्रेडिंग करना चाहते हैं, आज के दिन ही खरीद के बेचना चाहते हैं तो इंट्राडे पे क्लिक करिए। अगर आप जो है लॉन्ग टर्म के लिए इसको खरीदना चाहते हैं, यानी लंबे समय तक रखना चाहते हैं इसको, तो लॉन्ग टर्म सीएनसी पे क्लिक करिए, ठीक है। तो सीएनसी पे ही मैं रहने देता हूँ।
एंड इसके बाद देखिए यहाँ पे टाइप में आप लोगों को टाइप में मार्केट है, लिमिट है, स्टॉप लॉस है, स्टॉप लॉस मार्केट है, ठीक है। तो अभी तो हम बाई कर रहे हैं, तो ये जो प्राइस है हमारा देख सकते हैं आप, इसको हम चाहें तो मार्केट पे रहने देंगे। मार्केट पे अगर हम रहने देंगे यहाँ पे तो जितने रुपए भी मार्केट में प्राइस चल रहा होगा कम ज़्यादा उतने पे ही हमारा तुरंत का तुरंत बाई हो जाएगा। देखिए यहाँ पे प्राइस डालने का ऑप्शन नहीं आएगा, लेकिन मैं लिमिट पे क्लिक करूँगा तो अपने मन का प्राइस भी मैं यहाँ पे डाल सकता हूँ, ठीक है। तो ये फ़ायदा होता है हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस यहाँ पे मार लिमिट डालने पे, ठीक है। लिमिट में आप खरीदेंगे तो अपने मन का प्राइस आप डाल सकते हैं। चलिए मैं मार्केट पे ही कर देता हूँ क्योंकि मेरे को फटाफट आपको ये दिखाना भी है, ऑर्डर बाई करके सब कुछ करके। नीचे देखिए यहाँ पे जीटीटी का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिए सेट स्टॉप लॉस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। सेट स्टॉप लॉस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो इसी को हमको ऑन करना है। और ऑन करते ही देखिए बाय डिफ़ॉल्ट माइनस पाँच परसेंट का स्टॉप लॉस यहाँ पे डायरेक्टली आ गया। यानी जितने भी हमारा मार्केट पे बाई होगा जिस प्राइस पे, उसके पाँच परसेंट नीचे हमारा स्टॉप लॉस लग जाएगा। मान लीजिए अगर ये सौ पे बाई होता है तो पंचानवे रुपये पे ऑटोमेटिकली हमारा माइनस पाँच परसेंट स्टॉप लॉस लग जाएगा। आप इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, माइनस का मार्क आपको बस नहीं हटाना है, ध्यान देना है, माइनस का मार्क आपको नहीं हटाना है। पाँच परसेंट को आप दस परसेंट भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तब वो दस परसेंट पे स्टॉप लॉस हमारा हो जाएगा। लेकिन माइनस का मार्क हमको किसी भी कीमत पे नहीं हटाना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए स्टॉप लॉस हमने लगा दिया माइनस दस परसेंट का। बस यहाँ पे देखिए कितना मार्जिन हमको रिक्वायरमेंट है और कितना चार्जेस लग रहा है, ये सब चीज़ें हम यहाँ पे देख सकते हैं। स्वाइप टू बाई पे हम यहाँ पे सरका देंगे इसको, तो ये ऑर्डर हमारा देखिए कंप्लीट हो चुका है। ऑर्डर हमारा तुरंत कंप्लीट हो गया। मैं ऑर्डर में जाके दिखाता हूँ, तो देख लीजिए एग्जीक्यूटेड में आ चुका है। मैंने मार्केट पे ख़रीदा था तो जो भी प्राइस मार्केट में उस टाइम चल रहा था उसी पे ये बाई हो गया चौहत्तर रुपये पैंसठ पैसे पे। और यहाँ पे देख सकते हैं आप सभी लोग, एक ओपन ऑर्डर भी हमारा रहेगा यहाँ पे, क्योंकि हमने यहाँ पे स्टॉप लॉस लगाया है जीटीटी में, तो जीटीटी में जाके हम चेकआउट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस हमारा सड़सठ रुपये पे लगा हुआ है, ठीक है। पोर्टफोलियो में जाके देखेंगे हम तो हमको लॉस हो रहा है अभी दस पैसे का। तो अब ये जो लॉस है हमारा बढ़ते बढ़ते अगर हमारे स्टॉप लॉस तक आ जाएगा, सड़सठ रुपये बीस पैसे पे आ जाएगा, तो हमारा ऑर्डर ऑटोमेटिक एग्जीक्यूट हो जाएगा और हमारा ज़्यादा लॉस होने से हम बच जाएंगे और ये ऑर्डर हमारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप सभी लोग बाई करते टाइम ही स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा सकते हैं। अब मैं दूसरा तरीका बताने वाला हूँ जिसमें आपने बाई कर लिया है किसी भी स्टॉक को, उसके बाद स्टॉप लॉस कैसे लगाते हैं वो देखेंगे, ठीक है। तो चलिए मैं इससे एग्जिट कर लेता हूँ, इस पर क्लिक करके कैंसिल कर देता हूँ, इसको डिलीट कर देता हूँ एंड डायरेक्टली यहाँ पे चले आता हूँ। अब देख लीजिए यहाँ पे मैंने समझ लीजिए एक स्टॉक बाई कर लिया है, I R I R F C को ही मैंने यहाँ पे बाई कर लिया है, स्टॉप लॉस मैंने नहीं लगाया है, ठीक है। तो इन केस अब क्या करना है मेरे को, अब बहुत ही ईजी प्रोसेस है, आप लोग देख सकते हैं। इसी पे मेरे को क्लिक करना है।
और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एग्जिट का जो ऑप्शन आ रहा है इस पर मेरे को क्लिक करना है, ठीक है। एग्जिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए क्वांटिटी जितनी आपने ख़रीदी थी वो आप लोग यहाँ पे डाल देंगे। प्राइस में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे प्राइस में आप लोग को यहाँ पे क्या करना है, एस एल पे क्लिक करना है, ठीक है। एस एल पे क्लिक करना है, टाइप प्रोडक्ट टाइप में यहाँ पे एस एल पे क्लिक करना है। एस एल पे क्लिक करने के बाद देखिए जैसे हमने यहाँ पे ख़रीदा था कितने में, आप देख सकते हैं लगभग चौहत्तर रुपये सत्तर पैसे में हमने ख़रीदा था इसको। तो मैं चाहूँ तो यहाँ पे सत्तर रुपये का स्टॉप लॉस लगा सकता हूँ, ठीक है। तो प्राइस में मैंने डाल दिया सत्तर रुपये, ठीक है। लेकिन इसके बाद देखिए ट्रिगर प्राइस भी हमको डालना होता है, ये बहुत ज़रूरी है। तो ट्रिगर प्राइस हमेशा जो है हमारे प्राइस से बड़ा होना चाहिए, भले ही पाँच पैसे ही बड़ा हो लेकिन बड़ा होना चाहिए। तो मैंने प्राइस डाल दिया सत्तर रुपये, तो ट्रिगर प्राइस में यहाँ पे डाल देता हूँ सत्तर रुपये दस पैसे, ठीक है। सत्तर रुपये दस पैसे मैंने यहाँ पे ट्रिगर प्राइस डाल दिया है। देख सकते हैं यहाँ पे सत्तर रुपये का स्टॉप लॉस, सत्तर रुपये दस पैसे का ट्रिगर प्राइस। तो जैसे ही सत्तर रुपये दस पैसे को मार्केट हमारा नीचे गिरते गिरते छुएगा, हमारा ऑर्डर एक्सचेंज को चला जाएगा और सत्तर रुपये पे आते ही हमारा सेल हो जाएगा ऑर्डर, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत ही आसान है स्टॉप लॉस लगाना खरीदने के बाद। यहाँ पे चार्जेस वगैरह हम देख सकते हैं, बस हमको स्वाइप टू सेल पे यहाँ पे सरकाना है इसको। और ये देखिए ऑर्डर हमारा प्लेस हो चुका है और ऑर्डर प्लेस हो चुका है हमारा। अब इसको ऑर्डर में हम जाके चेक कर सकते हैं, ओपन ऑर्डर में हमारा ये रहेगा। इस बार जीटीटी में नहीं रहेगा क्योंकि हमने खरीदते टाइम ऑर्डर नहीं लगाया था। यहाँ पे देखिए ओपन ऑर्डर है सत्तर रुपये पे, सत्तर रुपये दस पैसे पे ट्रिगर प्राइस है। सत्तर रुपये पे जैसे ही ऑर्डर आएगा हमारा वैसे ही एग्जीक्यूट हो जाएगा, स्टॉप लॉस हमारा हिट कर जाएगा। तो इस तरह से हम चाहें तो पहले बाई करके स्टॉप लॉस बाद में लगा सकते हैं हम, कोई दिक्कत नहीं है, या तो बाई करते टाइम ही स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। तो बहुत ही सिंपल वीडियो मैंने आपके लिए बनाया, मुझे उम्मीद है आपको बहुत पसंद आया होगा। इसलिए मैं अपेक्षा करता हूं कि आप लाइक ज़रूर करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करेंगे। थैंक यू सो मच दोस्तों, धन्यवाद।